Welcome to chary's education. आज हम डिस्कस करने वाले हैं अमीनो एसिड्स, और हम आज अमीनो एसिड का important concept zwitterionic form of amino acid discuss करने वाले हैं। उससे पहले हम कुछ अमीनो एसिड के बारे में जान लेंगे, ठीक है। तो एसेंशियल अमीनो एसिड और non essential amino acid NCERT में दिया गया है, इनको आप याद कर लें। आप एसेंशियल अमीनो एसिड को याद करें, नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड याद हो जाएंगे, ठीक है। तो एसेंशियल अमीनो एसिड देखो, tryptophan, phenylalanine, threonine, methionine, lysine, histidine, leucine, isoleucine और फिर वैलिन, ठीक है। अभी वीडियो रोकें और फिर दो बार इसको याद करें, ठीक है, याद हो जाएगा आपको। अभी जो है हम क्लासिफिकेशन ऑफ अमीनो एसिड्स को देखेंगे, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन ऑफ अमीनो एसिड में आप पहले अमीनो एसिड की स्ट्रक्चर के बारे में देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे अमीनो एसिड में अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा है, एक तरफ कार्बोक्सिल ग्रुप है, एक तरफ अमीनो ग्रुप है। जो कार्बोक्सिल ग्रुप है वो एसिडिक होता है, ठीक है, एसिडिक, और जो अमीनो ग्रुप है वो जो है बेसिक ग्रुप होता है, ठीक है। तो अगर अमीनो एसिड में कार्बोक्सिल ग्रुप ज़्यादा हो गए तो उसका नेचर कैसा होगा, एसिडिक होगा। अगर अमीनो एसिड में जो है, अ, अमीनो ग्रुप ज़्यादा हो गए तो फिर बेसिक होगा, अमीनो एसिड का नेचर बेसिक होगा। तो इसी तरह हमने क्लासिफिकेशन किया है, ठीक है। तो पहले हम एसिडिक के ऊपर क्लासिफिकेशन कर दिए हैं, ठीक है। तो एसिडिक इन जो 20 अमीनो एसिड है ना, इन बीसों अमीनो एसिड में जो भी एसिडिक है वो है ग्लूटामिक एसिड और अस्पार्टिक एसिड, ये दोनों ही एसिडिक हैं। जो एसिडिक होते हैं उनका चार्ज नेगेटिव होता है, ठीक है। एग्जाम में अभी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि कौन सा, अ, जो अमीनो एसिड है वो एसिडिक है, ठीक है। तो वहाँ पे ऐसा ग्लूटामिक एसिड और अस्पार्टिक एसिड ऐसा नहीं दिया होगा, क्योंकि एसिड से हम पहचान जाएंगे। तो वहाँ पे दिया होगा ग्लूटामेट, ठीक है, ग्लूटामेट और फिर यहाँ पे अस्पार्टेट, ठीक है, अस्पार्टेट, इस तरह दिया होगा। तो हमें जो है एसिडिक टिक करना होगा। अभी हम बेसिक को देख लेते हैं, ठीक है। और बेसिक अमीनो एसिड में जो है एन एच टू ग्रुप जो होते हैं इस अमीनो एसिड में वो ज़्यादा होते हैं, ठीक है। अमीनो ग्रुप जो होते हैं वो बेसिक होते हैं। तो अगर अमीनो एसिड ग्रुप ज़्यादा हो गए हैं तो फिर अमीनो एसिड का नेचर कैसा होगा, बेसिक होगा, तो उसका चार्ज पॉजिटिव होगा। तो अमीनो एसिड जो बेसिक होते हैं उनका एग्जाम्पल अर्जिनिन, लाइसिन और हिस्टिडिन है, ठीक है। तो इन सब का जो है चार्ज पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो अभी जो है न्यूट्रल, न्यूट्रल अमीनो एसिड भी होते हैं।
जिनका चार्ज कुछ भी नहीं होता, क्योंकि जो अमीनो ग्रुप होते हैं वो कार्बोक्सिल ग्रुप के बराबर होते हैं, तो बेसिक और एसिडिक दोनों बैलेंस में होते हैं, ठीक है। तो इसका एग्जांपल देखो, ग्लाइसिन है, ग्लाइसिन जो है सिंपलेस्ट अमीनो एसिड है, ठीक है, और एलेनिन है, वैलिन है, ल्यूसिन है, आइसोल्यूसिन है, ठीक है। मैंने कहा था कि अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह होता है, ठीक है। तो अभी हम इसे जो है कार्बोक्सिल ग्रुप कहते हैं, इसे अमीनो ग्रुप कहते हैं। ये एसिडिक होता है और ये बेसिक होता है, ठीक है। और यहाँ आर जो है ये वेरिएबल होता है, ठीक है, यहाँ पे कोई भी ग्रुप आके अटैच हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अगर हाइड्रोजन एच आके जुड़ गया तो ये ग्लाइसिन हो जाएगा, ठीक है, ग्लाइसिन, ठीक है। अगर आर की जगह जो है सी एच थ्री ग्रुप आ गया तो फिर ये एलानिन हो जाएगा, ठीक है। अगर आर की जगह C H two O H ये आके जुड़ गया तो ये फिर सीरिन हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है अमीनो एसिड्स हैं। तो आर की जगह जो हाइड्रोजन या फिर सी एच थ्री या फिर सी एच टू एच अगर जुड़ गए तो फिर ये जो है, अ, ग्लाइसिन, एलेनिन, सीरिन बन जाएगा, ठीक है। तो ये तीनों जो हैं एन सी आर टी में दिए गए हैं, ठीक है। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है। अगर जो आर की जगह हम अगर C H two S H अगर जुड़ गया तो फिर ये सिस्टीन बन जाएगा, ठीक है। ये सिस्टीन जो है सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड है, ठीक है। तो यहाँ पे डाइसल्फाइड बॉन्ड हो गए, ठीक है, क्योंकि सल्फर होगा। तो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं zwitter ionic form of amino acid, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ज्विटर आयन क्या होता है बोले तो आपको तो पता है ये अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो इसमें जो है अमीनो एसिड में पॉजिटिव चार्ज भी है, नेगेटिव चार्ज भी है, तो इसे ही हम ज्विटर आयन बोल रहे हैं। मतलब ये जो अमीनो एसिड है अगर हम इसे एसिडिक मीडियम में डाल दें तो ये बेसिक की तरह जो है बिहेव करेगा। अगर हम बेसिक मीडियम में डाल दें तो एसिडिक की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। तो देखो अगर हम इस अमीनो एसिड को अगर एसिडिक मीडियम में डाल दें तो ये जो है बेसिक की तरह बिहेव करेगा और पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। अगर हम एसिडिक मीडियम में डाल दें, ठीक है, तो एच प्लस लेगा ये। अगर हम इस अमीनो एसिड को बेस में डाल दें तो फिर ये जो है एसिडिक की तरह बिहेव करेगा और नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। और जो है ये जो है बीच, बीच वाला, इसे हम ज्विटर आयन कहते हैं, ठीक है, ज्विटर आयन। ये ज्विटर आयन जो है, अ, ये जो अमीनो एसिड है ये बेस भी तरह, बेस की तरह भी काम कर रहा है और फिर एसिडिक भी तरह काम कर रहा है, तो इसलिए हम इसे एम्फोटेरिक नेचर बोलते हैं, ठीक है। एम्फोटेरिक नेचर, एम्फोटेरिक नेचर क्या होता है? Which act as acid also and base also, okay. तो ये है बहुत important concept of amino acid. Thank you.